आज भारत दुनिया के बाकी शक्तिशाली देशों से किसी भी क्षेत्र में पीछे नहीं है। आज भारत एक नई विश्व महासत्ता बनकर उभर रहा है। हर मोड़ पर भारतीय अपना डंका बजा रहे हैं और पूरा विश्व एक नए भारत को उभरते हुए देख रहा है। इसी नए भारत में स्पेस एक ऐसा सेक्टर है जिसमें भारत अपना लोहा पूरी दुनिया से मनवा चुका है और इसको कामयाब किया है ISRO ने, जिसका फुल फॉर्म है Indian Space Research Organisation, जिस पर आज हर भारतीय गर्व करता है। आज उसे ISRO की साइकिल से रॉकेट तक के सफर की बात करने वाले हैं, तो वीडियो अंत तक जरूर देखें और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर दीजिए ताकि आगे आने वाले videos की जानकारी आपको मिलती रहे। तो चलिए समय ना गवाते हुए शुरू करते हैं आज का topic ISRO the pride of Bharat. ISRO Bharat की space agency है जिसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में स्थित है। ISRO की स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को की गई थी, लेकिन भारत के स्पेस प्रोग्राम की शुरुआत तो साल उन्नीस सौ बासठ में ही हो गई थी। साल उन्नीस सौ बासठ में महान वैज्ञानिक होमी जहांगीर भाभा ने Indian committee for space research का गठन किया था, जिसको इस्कोस्पार के नाम से जाना जाता है, जिसके बाद डॉक्टर vikramsarabhai ने नेतृत्व में इनकोस्पार ने तिरुवनंतपुरम में Thumba equatorial rocket launching station यानी कि TERLS की स्थापना की। बाद में डॉक्टर apjabdulkalam Bharat के राष्ट्रपति बने, जो रॉकेट इंजीनियरों की शुरुआती टीम में से थे जिन्होंने इनकोस्पार की स्थापना की थी। बाद में TERLS का नाम vikramsarabhai अंतरिक्ष केंद्र रखा गया। पहला रॉकेट 21 नवंबर उन्नीस सौ तिरसठ को यहीं से लॉन्च किया गया था। इसने भारतीय स्पेस प्रोग्राम की ऐतिहासिक शुरुआत की। बाद में इनकोस्पार 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को Indian Space Research Organisation यानी कि ISRO बन गया। अगर ISRO की गतिविधियों की बात की जाए तो ISRO की गतिविधियां विभिन्न केंद्रों और इकाइयों में फैली हुई है। vikramsarabhai अंतरिक्ष केंद्र यानी कि VSSC Thiruvananthapuram में प्रमोचक रॉकेट का निर्माण किया जाता है। दूसरी ब्रांच की बात की जाए तो you are Rao अंतरिक्ष केंद्र यानी कि URSC Bengaluru में उपग्रहों की डिजाइन एवं विकास किया जाता है। आगे सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र SDSC Sriharikota में उपग्रहों एवं प्रमुचक रॉकेटों का समेकन तथा प्रमोचन किया जाता है। द्रवनोदन प्रणाली केंद्र यानी कि LPSC Valiamala एवं बेंगलुरु में क्रायोजेनिक चरण के साथ द्रव चरणों का विकास किया जाता है। अंतरिक्ष उपयोग केंद्र सेक अहमदाबाद में संचार एवं सुदूर संवेदन उपग्रहों के संवेदकों तथा अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के अनुप्रयोग से संबंधित पहलुओं पर कार्य किया जाता है। राष्ट्रीय सुदूर संवेदन केंद्र यानी कि NRSC Hyderabad में सुदूर संवेदन आंकड़ों का अभिग्रहण, प्रसंस्करण तथा प्रसारण किया जाता है।
तो यही कुछ ब्रांच है जिसको अलग-अलग तरीकों से वहां पर काम किया जाता है और बाद में रॉकेट को एक जगह से लॉन्च किया जाता है। जो तस्वीर अभी आप देख रहे हैं वो एक ऐतिहासिक तस्वीर है। केरल का थुम्बा गांव, जो मछुआरों का गांव था, यहाँ एक चर्च के आगे खाली जगह से rocket launch किया गया था और चर्च के घर को प्रयोगशाला बनाया गया था। इतना ही नहीं, उस समय भारत की आर्थिक स्थिति इतनी नाजुक थी कि रॉकेट भी उधारी पर लिया गया था। साथ ही देश में ट्रांसपोर्टेशन के पर्याप्त साधन तक नहीं थे, जिसकी वजह से रॉकेट के हिस्सों को साइकिल की मदद से लॉन्चिंग की जगह पर पहुंचाया गया था। लेकिन आज पांच दशक बाद हम चांद, मंगल और उससे भी कहीं आगे तक यान भेज रहे हैं। यह ISRO की ही सफलता है और उसके वैज्ञानिकों की मेहनत का नतीजा है। ISRO की कहानी बदलते नए भारत की कहानी है और अंतरिक्ष में उसकी महत्वाकांक्षाओं के विस्तार की कहानी है। ISRO का इतिहास भारत की अनंत जिज्ञासा का इतिहास है। उन्नीस में भारत ने अपना पहला रॉकेट अंतरिक्ष में लॉन्च किया था। केरल के थुम्बा को पहला rocket launch होने के छह साल बाद 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को ISRO की स्थापना की गई थी। उसके बाद भारत का पहला उपग्रह Aryabhata था, जिसे 29 अप्रैल 1975 को कॉस्मोस थ्री लॉन्च व्हीकल से लॉन्च किया गया था। प्रसिद्ध भारतीय खगोल शास्त्री और गणित शास्त्री के नाम पर इसका नाम Aryabhata रखा गया था। इसे ISRO ने बनाया था और सोवियत संघ ने लॉन्च किया था। उसके बाद ISRO ने बनाया पहला स्वदेशी rocket satellite launch vehicle S L V three, जो कि भारत का पहला प्रायोगिक उपग्रह लॉन्च व्हीकल था। इसे 19 जुलाई 1980 को लॉन्च किया गया था। इस तरह भारत अंतरिक्ष के प्रगतिशील देशों के एक विशेष क्लब का छठा सदस्य बन गया था। उसके बाद पीएसएलवी ISRO का सबसे भरोसेमंद लॉन्च व्हीकल बनकर उभरा, जिसका फुल फॉर्म है पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल यानी कि पीएसएलवी, जो कि भारत का तीसरी पीढ़ी का लॉन्च व्हीकल है। इसे अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे में लॉन्च किया गया था और तब से लेकर जून 2017 तक लगातार उनतालीस सफल मिशनों के साथ एक विश्वसनीय लॉन्च व्हीकल के रूप में उभरा है। यहां तक कि पीएसएलवी ने ही सफलतापूर्वक 2008 में चंद्रयान एक और 2013 में मंगल ऑर्बिटर spacecraft को लॉन्च किया था। उसके बाद 2001 की ऐतिहासिक उपलब्धि के तहत ISRO का एक और शानदार आविष्कार प्रो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, जिसको हम जीएसएलवी के नाम से जानते हैं, उसको लॉन्च किया गया था। जीएसएलवी में पीएसएलवी की तुलना में कक्षा में भारी पेलोड डालने की क्षमता है। दुनिया से कदम मिलाते मिलाते ISRO चांद की ओर बढ़ा और चंद्रयान एक मिशन को लॉन्च किया गया, जो कि भारत का पहला moon mission था, जिसे अक्टूबर 2008 में लॉन्च किया गया था। इसने चंद्रमा के चारों ओर 3400 से अधिक चक्कर लगाए थे।
और 25 सितंबर 2009 को भारत ने दुनिया को बताया कि हमने चंद्रमा की सतह पर मौजूद पानी का पता लगाया है। उस वक्त विश्व ने हिंदुस्तान को सलाम किया था, लेकिन उसके बाद spacecraft से संपर्क टूटने के बाद यह मिशन समाप्त हो गया था। उसके बाद ISRO ने मंगलयान मिशन चलाया, जिसने पहली कोशिश में ही इतिहास रच दिया था। मंगल ऑर्बिटर मिशन किसी ग्रह पर spacecraft भेजने का भारत का पहला मिशन था, जिसके साथ ही रॉसकॉस्मोस, नासा और यूरोप अंतरिक्ष एजेंसी के बाद ISRO मंगल की कक्षा में पहुंचने वाली दुनिया की चौथी अंतरिक्ष एजेंसी बन गई। लेकिन भारत अपनी पहली ही कोशिश में मंगल ग्रह की कक्षा में पहुंचने वाला दुनिया का पहला देश बन गया। इस मंगल मिशन को 5 नवंबर 2013 को लॉन्च किया गया था, जिसे देखकर उस समय पूरी दुनिया हैरान रह गई थी। उसके बाद ISRO की टीम ने 2019 में चंद्रयान 2 अभियान को लॉन्च किया था। चंद्रयान 2 जब चंद्रमा की सतह पर उतरने ही वाला था कि लैंडर विक्रम से उसका संपर्क टूट गया और इस तरह आखिरी वक्त में चंद्रयान 2 का सैंतालीस दिनों का सफर अधूरा रह गया। भारत का यह मून मिशन चंद्रमा की सतह से 2.1 किलोमीटर की दूरी पर था और वो फेल हो गया, लेकिन भारत के वैज्ञानिकों ने हिम्मत नहीं हारी। जब ISRO की टीम चंद्रयान 2 की असफलता से हताश हो गई थी, तब पूरा देश उनके साथ एकजुट होकर खड़ा हो गया था। साथ ही भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने पूरी टीम के मन में कुछ यूं आत्मविश्वास जगाया कि अपने इस विश्वास के साथ ISRO ने चंद्रमा पर सफल लैंडिंग कर इतिहास रच दिया, जहां चंद्रयान 3 ने चंद्रमा के साउथ पोल पर सुरक्षित लैंडिंग करी थी। इसके बाद देश में लोग खुशी से झूम उठे। ISRO का कंट्रोल सेंटर तालियों से गूंज उठा। इस मौके पर ISRO चीफ के चेहरे पर की खुशी देखते ही बन रही थी। चंद्रयान 3 के लैंडर विक्रम की 23 अगस्त को चंद्रमा की सतह पर सफल लैंडिंग हो गई। इसके साथ ही पूरी दुनिया नतमस्तक होकर हिंदुस्तान के इस कमाल को सलाम कर रही थी। आज भले ही भारत चांद पर पहुंच गया है, लेकिन यह सफर इतना आसान नहीं रहा। यहां तक पहुंचने के लिए हिंदुस्तान के वैज्ञानिकों को कई चुनौतियों का सामना करना पड़ा। भारत ने आज से कई साल पहले चांद पर पहुंचने का ख्वाब देखा था। एक वक्त था जब spacecraft की लॉन्चिंग के लिए इस्तेमाल होने वाला सामान बैलगाड़ी की मदद से पहुंचाया जाता था और आज चांद पर कदम रखकर हमने दुनिया को यह बता दिया है कि भारत किसी भी मामले में कम नहीं है। बता दें कि अंतरिक्ष में उड़ान भरने की दौड़ में भारत बहुत देर से शामिल हुआ था और उसने बेहद सीमित संसाधनों के साथ दौड़ना शुरू किया था।
दूसरे विश्व युद्ध के बाद से ही रूस और अमेरिका स्पेस का बादशाह बनने के लिए बेताब हो गए थे। दोनों देश एक दूसरे को पीछे छोड़ने के लिए पैसा पानी की तरह बहा रहे थे, लेकिन उस समय भारत ने 21 नवंबर उन्नीस को अपने पहले साउंडिंग रॉकेट को लॉन्च किया था। उस वक्त दुनिया के किसी देश ने कल्पना भी नहीं की थी कि भारत एक दिन अंतरिक्ष में ऐसी उड़ान भरेगा जो सबके लिए मिसाल बन जाएगी। हालांकि ये तो बात हुई ISRO के अभी तक के सफर की, लेकिन ISRO अब एक कदम और आगे बढ़कर मानव रहित उड़ान की तैयारी कर रहा है, जहां भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन अपने मानव अंतरिक्ष कार्यक्रम के लिए 124 अरब के बजट का प्रस्ताव किया है। अंतरिक्ष आयोग के अनुसार जो बजट की सिफारिश की है उसकी अंतिम मंजूरी के सात साल के बाद ही एक मानव रहित उड़ान लॉन्च की जाएगी। अगर घोषित समय सीमा में बजट जारी किया गया तो भारत सोवियत संघ, संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन के बाद चौथा देश बन जाएगा जो स्वदेश में ही सफलतापूर्वक मानव मिशन कर चुके हैं। भारत सरकार ने अक्टूबर 2016 तक मिशन को मंजूरी नहीं दी है। ISRO ने मानव अंतरिक्ष उड़ान कार्यक्रम के लिए क्रांतिक प्रौद्योगिकियों पर विश्वास क्रियाकलाप शुरू किए हैं। मार्च 2012 के आंकड़ों के अनुसार इस दिशा में आवंटित निधि 145 करोड़ है। विभिन्न तकनीकी क्रियाकलापों के लिए आवंटित निधि मुख्य शीर्षों के तहत है। क्रू मॉड्यूल प्रणाली इकसठ करोड़, मानव अनुकूल और प्रमोचक रॉकेट 27 करोड़, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय संसाधनों से अध्ययन 36 करोड़ और वायु गति की विशिष्टकरण एवं मिशन अध्ययन जैसे अन्य क्रियाकलाप के लिए 21 करोड़। तो इसी के साथ ही आज के लिए वीडियो में बस इतना ही, जहां आज हमने ISRO के साइकिल से लेकर रॉकेट तक के सफर को विस्तार से जाना कि कैसे ISRO हर एक भारतीय का प्राइड बन गया है। अगर आपको हमारा आज का यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें ताकि आगे और भी बेहतर तरीके से हम आपको videos प्रोवाइड कर सकें। और ऐसे ही videos की अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और bell icon दबाना ना भूलें। आगे ऐसे ही बेहतरीन videos आपके लिए हम लाते रहेंगे आपकी अपनी यूट्यूब चैनल में, जिसका नाम है Know with Nishith, empowering minds unveiling truths. नमस्कार, जय हिंद, जय मां भारती।